क्या कभी आपके मन में ये विचार आता है कि भगवान श्री राम का साथ वानर सेना ने क्यों दिया? देवताओं ने, मनुष्यों ने क्यों नहीं? आइए इसकी कहानी सुनाती हूँ वहाँ से, जहाँ से श्री रामचंद्र जी के अवतार की प्लानिंग हुई थी। जब पृथ्वी असुरों के अत्याचार से बहुत परेशान हो गई थी, तब ब्रह्मा जी ने निवेदन किया श्री हरि से कि आप मनुष्य रूप में धरती पर जाइए और इन अत्याचारियों का अंत कीजिए। तब श्री हरि ने कहा, बिल्कुल, मैं कश्यप जी की तपस्या से प्रसन्न हुआ था। कश्यप जी ने मुझे पुत्र रूप में मांगा था और इस समय वो धरती पर दशरथ जी के रूप में, तो मैं उनका ही पुत्र बनकर जन्म लूँगा और मेरी योग माया जनक जी के घर में सीता के रूप में जन्म लेंगी और मैं आपका सारा काम कर दूँगा। तब ब्रह्मा जी ने समस्त देवताओं को आज्ञा दी कि आप भी अपने अपने अंश को वानर वंश में पुत्र के रूप, ताकि वानर वंश के साथ मिलकर श्री हरि असुरों का अंत कर सके और जब तक श्री हरि धरती पर हो तो ये वानर वंश उनकी सहायता करे।
में भेजिए।
अब वानर वंश ही क्यों? क्योंकि तपस्या करके जब भगवान ब्रह्मा जी से रावण ने अपने लिए हमेशा के लिए अमर हो जाने का वर मांगा था, तो बड़ी चतुराई से ब्रह्मा जी ने उन्हें यह वर दिया था कि हाँ, तुम्हें कोई नहीं मार पाएगा सिवाय मनुष्यों और वानरों के। इसलिए उनका अंत करने के लिए मनुष्य और वानरों की आवश्यकता थी, इसीलिए ये सारी रामायण रची गई।